Hey guys welcome to five minute stock analysis video जहां पर हम पाँच मिनट के अंदर किसी भी स्टॉक का एनालिसिस करते हैं एंड ये देखने की कोशिश करते हैं कि रिसेंट में हमको कहां ट्रेड मिल सकता है एंड उस ट्रेड के पीछे का लॉजिक क्या है। एंड सबसे इंपॉर्टेंट बात, हम कोई इंडिकेटर यूज़ नहीं करते हैं, सिर्फ प्राइस एक्शन को यूज़ करके पूरा एनालिसिस करते हैं एंड उस ट्रेड को एग्जीक्यूट करते हैं। सो अब यार बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को करते हैं स्टार्ट। सो, हम आ चुके हैं Mindtree के मंथली टाइम फ्रेम के चार्ट के ऊपर। अगर आज की कैंडल देखोगे तो काफ़ी अच्छी गिरावट हमको इसमें होती हुई नजर आई है। तो क्या इमीडिएटली हमको इसमें फ्रेश बाइंग करनी चाहिए या फिर सेलिंग करनी चाहिए, आ, क्या करना चाहिए, सारी सिचुएशन मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ। इस स्टॉक से रिलेटेड आपकी जितनी भी क्यूरी होगी सारी क्यूरी यहाँ पर सोल्व होने वाली है, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हो सबसे पहले मंथली टाइम फ्रेम का चार्ट लगा है। सिंपल अगर प्राइस एक्शन देखोगे तो काफ़ी अच्छा बुलिश प्राइस एक्शन था। उसके बाद देखोगे टॉप लगाने के बाद कंटिन्यूसली एक बेरिश प्राइस एक्शन यानी कि एक नेगेटिव साइन हमको देखने को मिला, एक रिट्रेसमेंट हमको देखने को मिला है। जहाँ पर बड़े टाइम फ्रेम पर वॉल्यूम देखोगे तो रिसेंटली वॉल्यूम में काफ़ी अच्छी गिरावट होती हुई नजर आई है, यानी कि बड़ी पार्टी अपना पैसा यहाँ पर नहीं निकाल रही है। सिर्फ जो रिटेलर्स है वो अपने हाइप के कारण, डर के कारण, जो मार्केट में डेली वॉलेटिलिटी, अपसाइड मोमेंटम या फिर डाउनसाइड मोमेंटम के कारण जो है हमको नेगेटिव साइन देखने को जरूर मिल रहा है। प्राइस में सेलिंग प्रेशर जरूर आ रहा है, लेकिन जो है प्राइस में इतना ज़्यादा सेलिंग प्रेशर नहीं आया एज कंपेयर टू प्रीवियस जो बुलिश मोमेंटम था उसके कंपेयर में देखें तो सेलिंग प्रेशर ज़्यादा नहीं है एंड वॉल्यूम में काफ़ी अच्छी गिरावट हुई। इसका मतलब बड़ी पार्टी यहाँ पर ज़्यादा इन्वॉल्व होती हुई नजर आ, नहीं आ रही है, यानी कि प्राइस को नीचे ले जाने में बड़ी पार्टी का हाथ नहीं है, ठीक है। अब हम चलते हैं यहाँ पर सिर्फ वीकली टाइम फ्रेम के चार्ट के ऊपर। यहाँ पर अगर सिंपली अगर आप प्राइस एक्शन समझोगे, यहाँ पर अगर आप रिसेंट में देखोगे तो प्राइस में एक नेगेटिव प्राइस एक्शन हमको बनता हुआ नजर आया है। प्राइस कंटिन्यूसली एक डाउन ट्रेंड के लिए जा रही है, यानी कि प्राइस नीचे की तरफ मोमेंटम करती जा रही है, ठीक है। तो यहाँ पर सेल साइड ट्रेड लेने के लिए काफ़ी ईजी होगा। कहाँ पर अगर बाय करते तो कहाँ पर कैश के अंदर अगर आप बाय करते हो तो कहाँ पर आप एंट्री ले सकते हो, क्या स्टॉप लॉस, क्या टारगेट हो सकता है, सब कुछ हम डिटेल में जानने वाले हैं, ठीक है। एंड इस वीक का अगर ये वीकली टाइम फ्रेम का चार्ट है तो इस वीक में देखोगे तो काफ़ी अच्छी गिरावट हमको देखने को मिली। ओवरऑल मार्केट भी देखोगे पिछले एक दो वीक से कंटिन्यूसली मार्केट में गिरावट है, इसकी वजह से स्टॉक में भी कंटिन्यूसली इसमें गिरावट देखने को मिल रही है। एंड यहाँ पर आज का वॉल्यूम, इस वीक का वॉल्यूम देखोगे तो वॉल्यूम काफ़ी अच्छा हैवी वॉल्यूम के साथ हमको गिरावट होती हुई नजर आई है, ठीक है। एंड रिसेंटली देखोगे डेली टाइम फ्रेम पर तो सिंपली अभी हमको रिसेंटली इसके जो है इसने अपनी जो है एनुअल जो क्वार्टरली रिजल्ट इसका अनाउंस हुआ उसके बाद देखोगे काफ़ी अच्छी गिरावट हमको देखने को मिली। जैसे ही रिजल्ट आया उसके बाद देखोगे काफ़ी अच्छी गिरावट देखने को मिली। एंड यहाँ पर सिंपली अगर आप देखोगे तो प्राइस कहाँ पर सपोर्ट ले रही है एंड कहाँ पर रेजिस्टेंस फेस करिए वो लेवल्स में मार्क कर देता हूँ। यहाँ पर देख सकते हो सिंपली मैंने एक ट्रेंड लाइन को मार्क किया है एंड देख सकते हो कि प्राइस इस ट्रेंड लाइन के ऊपर स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस की तरह काम कर रहा है, ठीक है। ये ट्रेंड लाइन जो स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है, देखो जब भी प्राइस इस ट्रेंड लाइन को हिट करती है आ, वहाँ पर हमको एक सेलिंग प्रेशर देखने को मिलता है। उसके बाद जो कंटिन्यूसली डाउन ट्रेंड चलता जाता है, ठीक है। लास्ट टाइम प्राइस में काफ़ी अच्छी एक तेजी हुई, नीचे के लेवल से देखोगे तो काफ़ी Slow and steady price upside momentum करती जा रही थी, ऊपर में रेजिस्टेंस लेवल को हिट किया, उसके बाद एक नेगेटिव प्राइस एक्शन बनाना स्टार्ट किया, यहाँ पर इसका ब्रेकडाउन हुआ, उसके बाद देखो कंटिन्यूसली हमको गिरावट ही देखने को मिल रही है। यहाँ पर सिंपली अगर प्राइस एक्शन देखोगे थोड़ा सा नेगेटिव देखने को मिल रहा है। एंड नीचे में जो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल है वो कहाँ पर है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। अगर ये लेवल ब्रेक होगा तो डेफिनेटली ये जो बेरिश ट्रेंड है ये कंटिन्यू हो सकता है, ठीक है। नीचे में देख सकते हो प्राइस वाइज अगर मैं बात करूँ तो 3550 के आसपास मान सकते हो इसको, 3550 के आसपास, 3500 से 3550, ठीक है। पाँच से दस रुपये की कोई वैल्यू, 50 से सौ रुपये भी, सौ रुपये की भी कोई खास वैल्यू नहीं होती, आपको पता है, क्योंकि बड़ा स्टॉक है तो डेफिनेटली इतना मोमेंटम इसके लिए बहुत छोटा, बहुत छोटा है, ठीक है। तो यानी कि ओवरऑल देख सकते हो 3500 का एक राउंड लेवल नंबर, ठीक है। तो 3500 का स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल है। यहाँ पर देख सकते हो प्राइस ऑलमोस्ट दो से तीन बार प्राइस इसके ऊपर सपोर्ट ले चुकी है, ठीक है। यहाँ पर देखोगे इस लेवल के आसपास सपोर्ट लिया, अगेन यहाँ पर सपोर्ट लिया एंड प्राइस अभी आप देखोगे तो काफ़ी अच्छी गिरावट होने के बावजूद भी प्राइस स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेते हुए इसी लेवल के आसपास नजर आ रही है, ठीक है। तो पैंतीस सौ का स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल है, पैंतीस सौ से लगाकर पैंतीस सौ पचास का, ठीक है। दो दिन में हैवी वॉल्यूम ट्रेड हो चुका है, प्राइस स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल के आसपास ही ट्रेड कर रही है। तो अगर नेक्स्ट डे प्राइस अगर इस लेवल को नीचे की तरफ ब्रेक डाउन करती है, यानी कि पैंतीस सौ का लेवल अगर ब्रेक कर देती है, पैंतीस सौ, पैंतीस सौ पचास से पैंतीस सौ का लेवल ब्रेक कर देती है, तो हमको और भी थोड़ी बहुत गिरावट और भी देखने को मिल सकती है। ये जो, जो ट्रेंड अभी नेगेटिव ट्रेंड चल रहा है ये इसको कंटिन्यू कर सकती है, यहाँ से और भी गिरावट हमको देखने को मिल सकती है। लेकिन प्राइस अगर पैंतीस सौ, पैंतीस सौ पचास के आसपास यहाँ पर स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल है, तो यहीं पर अगर देखो आज भी थोड़ा सा रिजेक्शन हमको लास्ट के एंड ऑफ द डे में देखोगे तो यहाँ से थोड़ा रिजेक्शन देखने को मिला है। लेकिन प्राइस अगर यहाँ पर अच्छे से सपोर्ट ले लेती है, यहाँ पर देखो काफ़ी अच्छी गिरावट हुई, गिरावट होने के बाद क्या होगा जैसे मैं आपको सिंपली समझाता हूँ, ठीक है। अगर आप ऊपर से देखोगे तो काफ़ी अच्छी गिरावट होती हुई आई थी, यहाँ पर सपोर्ट लिया, फिर से बाउंस किया, फिर से सपोर्ट लिया, फिर तेजी हुई, फिर से गिरावट हुई, तो फिर से प्राइस यहाँ पर अगर सपोर्ट लेकर अगेन एक बुलिश मोमेंटम, एक ग्रीन कैंडल यहाँ पर बनाती तो हम इसमें फ्रेश बाइंग कर सकते हैं। आपको एक ग्रीन की कैंडल के साथ नहीं करना, एक दिन आपको वेट करना, यहाँ पर एक ग्रीन कैंडल बनती है और फिर उसका अगर हाई ब्रेक करती है प्राइस एक स्लो एंड स्टडी छोटे टाइम फ्रेम पर एक बुलिश प्राइस एक्शन अगर यहाँ पर बनता हुआ नजर आता है, प्राइस स्लो एंड स्टडी ऊपर की तरफ मूव कर सकती है, तो आप यहाँ पर फ्रेश बाइंग कर सकते हो। अगर एक ग्रीन कैंडल के बाद उसका हाई ब्रेक होता है नेक्स्ट डे दो दिन बाद, तो यहाँ पर आप इसमें फ्रेश बाइंग कर सकते हो। स्टॉप लॉस सिंपली आपका पैंतीस सौ के पैंतीस सौ से नीचे आपका स्टॉप लॉस होना चाहिए एंड टारगेट होना चाहिए ऊपर वाली जो ट्रेंड लाइन ये जो मैंने बताई है यहाँ तक आपका टारगेट होना चाहिए, क्योंकि यहाँ से अगेन प्राइस जो है सेलिंग के लिए आ सकती है, क्योंकि स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस लेवल है, तो ये ऊपर वाली ट्रेंड लाइन का आपका टारगेट लेवल होना चाहिए। कभी भी इस ऊपर वाली ट्रेंड लाइन को प्राइस हिट करे तो वहाँ पर आप अपना प्रॉफिट बुक कर सकते हो एंड उसके बाद वहाँ पर आपको थोड़ा प्राइस एक्शन देखने को मिलेगा, क्योंकि वहाँ से अगर ब्रेकआउट मिलता है तो आप उसको कंटिन्यू कर सकते हो। लेकिन आपके लिए जो क्या बेस्ट होगा, अगर आप नीचे में बाय करते हो तो आपका टारगेट सिंपली यहाँ तक होना चाहिए, ठीक है। यानी कि प्राइस वाइज बात करूँ तो बयालीस सौ के आसपास या फिर बयालीस सौ से तैंतालीस सौ के आसपास आप अपना टारगेट सेट कर सकते हो, ठीक है।
अभी आपको सिर्फ फोकस करना है कि पैंतीस सौ के ऊपर प्राइस सस्टेन कर जाती है, अगर यहाँ पर यहीं पर अगर सपोर्ट लेने के बाद एक बुलिश मोमेंटम देती है इस लेवल के आसपास, तभी आपको इसमें फ्रेश बाइंग करना है, अदरवाइज आपको सिंपली इग्नोर करना है। और अगर आप फ्रेश बाइंग करते हो तो स्टॉप लॉस सिंपली पैंतीस सौ से कुछ पॉइंट, थोड़ा सा पॉइंट नीचे, पैंतीस सौ से थोड़ा सा नीचे आपको स्टॉप लॉस सेट करना है एंड उसके बाद टारगेट के लिए वेट करना है। इसके अलावा बीच में आपको कहीं पर भी एंट्री एंट्री नहीं लेनी, अदरवाइज बीच में एंट्री लोगे तो डेफिनेटली आपका रिस्क टू रिवॉर्ड काफ़ी ख़राब हो सकता है। एंड यहाँ पर अगर प्राइस बुलिश मोमेंटम देखे तो डेफिनेटली आपका अच्छा होगा, रिस्क टू रिवॉर्ड काफ़ी अच्छा बनेगा। एंड अगर सिंपली अगर नेक्स्ट डे पैंतीस, एक दो दिन में अगर पैंतीस सौ का लेवल ब्रेक कर देती प्राइस डायरेक्ट ही बुलिश मोमेंटम दिए बिना ही हमको ब्रेकआउट नीचे की तरफ देखने को मिलता है, तो आपको सिंपली इसको इग्नोर करना है क्योंकि उसके बाद और भी गिरावट देखने को मिल सकती है। ठीक है, आई होप कि पूरा एनालिसिस आपको समझ में आया होगा, काफ़ी सिंपल तरीके से मैंने समझाने की कोशिश की। एंड इसके अलावा देखो दोस्तों, आप लोगों की डिमांड के ऊपर फाइनली हमने अपना प्रीमियम Telegram Channel स्टार्ट किया है, जिसको इनिशियली फाइव थाउजेंड मेंबर्स बिल्कुल फ्री में ज्वाइन कर सकते हैं। उसके लिए मैं डेडिकेटेड वीडियो बनाया हूँ, तो ये वीडियो, वीडियो आपको होम स्क्रीन पर दिख जाएगा चैनल के ऊपर एंड वीडियो की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो वीडियो को एक बार जरूर देख लीजिएगा, आपको सारी चीज़ें क्लियर हो जाएगी, किस तरीके से आपको ज्वाइनिंग, ज्वाइनिंग करना है, क्या प्रोसेस है, सारी, सारी चीज़ें इस वीडियो से क्लियर हो जाएगी। सो ठीक है गाइस, सो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी अच्छे स्टॉक के साथ।